नमस्कार। बीते हफ्ते टेक्नोलॉजी से जुड़े कई नए अपडेट्स अनाउंस किए गए, जैसे आने वाले दिनों में व्हाट्सएप्प पर कॉलर आइडेंटिफिकेशन से लेकर ट्विटर में ऑडियो वीडियो कॉल जैसे कई नए फीचर्स को जोड़ा जाएगा। वहीं गूगल ने भी एआई बार्ड को लॉन्च कर दिया है। टेक्नोलॉजी से जुड़ी देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट।
बीते सप्ताह टेक्नोलॉजी में कई अपडेट्स को लेकर कंपनियों द्वारा अनाउंसमेंट किए गए, जिसमें व्हाट्सएप्प, ट्विटर, गूगल जैसी कई टेक कंपनियों ने कुछ नए फीचर्स को लाने की बात कही है। टेक्नोलॉजी में पहला अपडेट व्हाट्सएप्प से है। व्हाट्सएप्प ने अपने यूजर्स की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए स्पैम व फ्रॉड कॉल का पता लगाने के लिए ट्रूकॉलर के साथ ग्लोबल स्तर पर साझेदारी का ऐलान किया है, जिसके बाद ट्रूकॉलर की ओर से कॉलर आइडेंटिफिकेशन सर्विस को व्हाट्सएप्प के साथ जोड़ा जा रहा है। मतलब ट्रूकॉलर का caller identification feature WhatsApp platform पर भी उपलब्ध होगा और ट्रूकॉलर का ये फीचर व्हाट्सएप्प यूजर्स को इंटरनेट से आने वाली फर्जी और स्पैम कॉल से बचाएगा, जो कि आने वाले समय में व्हाट्सएप्प पर देखने को मिलेगा। व्हाट्सएप्प के दूसरे अपडेट की बात करें तो व्हाट्सएप्प जल्दी ही एडिट मैसेजेस नाम का फीचर लाने वाला है, जिसके माध्यम से आप अपने भेजे गए व्हाट्सएप्प मैसेजेस को बिना डिलीट किए भी एडिट कर पाएंगे। वहीं व्हाट्सएप्प और मेटा के सीईओ मार्क जुकरबर्ग ने हाल ही में एक नए फीचर को व्हाट्सएप्प पर जोड़ा है, जिसके द्वारा एक व्हाट्सएप्प अकाउंट को अधिकतम 4 फोन में लॉगिन किया जा सकता है। वहीं एलन मस्क ट्विटर को ज्यादा से ज्यादा यूजर फ्रेंडली बनाना चाहते हैं। इसके लिए एलन मस्क की तरफ से ट्विटर में लगातार बदलाव किए जा रहे हैं। अब खबर है कि एलन ट्विटर प्लेटफॉर्म में ऑडियो और वीडियो फीचर सुविधा ला रहे हैं, जिसके द्वारा आप बिना किसी नंबर के दुनिया भर में ऑडियो वीडियो कॉल कर पाएंगे, जो कि व्हाट्सएप्प की तरह एनक्रिप्टेड होगा। साथ ही माइक्रो ब्लॉगिंग ऐप ट्विटर ने मैसेज सुविधा को सुरक्षित करने के लिए एनक्रिप्टेड डीएम फीचर को लॉन्च कर दिया है, जिसके द्वारा लोगों को end to end encrypted message Twitter पर किया जा सकता है। हालांकि इस सर्विस का लाभ केवल वेरीफाइड यूजर्स ही ले सकते हैं। वहीं गूगल ने अपने गूगल I/O 2023 event में AI best chatbot Bard को एक नए फीचर के साथ पेश किया है, जो कि यूजर्स की सिक्योरिटी और प्राइवेसी का ख्याल रखेगा। साथ ही बार्ड में विजुअल सपोर्ट भी मिलेगा। बार्ड चैटबॉट हिंदी, बांग्ला और फारसी सहित 40 लैंग्वेजेस में काम करेगा, जिसे भारत में फ्री में इस्तेमाल किया जा सकता है। वहीं गूगल ने गूगल शीट में भी एआई सपोर्ट देने की बात कही है, जिससे गूगल शीट में प्रॉम्प्ट डालकर एआई की मदद से शीट तैयार कर सकेंगे।
समय समय पर टेक्नोलॉजी में होने वाले बदलाव लोगों के कार्यों को सुगम बनाते हैं और यूजर्स की सुरक्षा भी सुनिश्चित करते हैं। टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते समय ग्राहक को कई प्रकार के स्पैम का सामना भी करना पड़ता है।
अब देखना यह होगा कि यह नए अपडेट्स ग्राहकों के कार्यों और इन ऐप्स के इस्तेमालों को और कितना सुरक्षित बना सकते हैं। टेक्नोलॉजी से जुड़ी ऐसी ही और अपडेट्स को पाने के लिए जुड़े रहिए SA news channel के साथ। धन्यवाद।